मित्रो सब्सक्राइब कीजिए जोतिष्णिकेतन चैनल को और बेल आइकन को दवाईए नई वीडियो देखने के लिए सबसे पहले मित्रो नमस्कार आज उपाय की चर्चा करेंगे कि आपको पता है व्रक्ष के पत्ते भी सम्रद्धी बढ़ाते हैं व्रक्षों के पत्ते भी हमारी सुक्षान्ती एवम धनलाब में मिशेश जोगदान देते हैं व्रक्षों के पत्ते घर लाकर आप भी सुक्षान्ती सम्रद्धी एवम धनलाब पा सकते हैं इसके लिए सबसे पहले अभीष व्रक्ष के पास जाकर प्रातना करें कि आप मेरे साथ चलें और मेरे ग्रह में निवास करके मेरी मनोगामच्छा पूर्ण करें और सुक्सान्ति सम्रद्धी एवंधनला प्रदान करें नक्षत्र आप पंचांग से जान सकते हैं जिस दिन रोणी नक्षत्र हो उस दिन बेल के व्रक्ष के पास जाकर उससे प्रातना करके बेल के पत्ते कर लियाएं उन्हें जेव या अलमारी में रखेंगे तो गर में सुक्सम्रद्धी बढ़ेगी जिस दिन आधरा नक्षत्र हो उस दिन आम के पत्ते लाकर खेत में दबा दें ऐसा करने से फसल में वरद्धी होगी जिस दिन आशलेशा नक्षत्र हो उस दिन बहेड़े के पत्ते लाकर अलमारी अगले में रखने से आये में वरद्धी होती है जिस दिन अनुरादा नक्षत्र हो उस दिन नीगू के पत्ते लाकर अपने पास रखने से वैपार में सफलता मिलती है स्रवार नक्षत्र में अंगूर के पत्तों को लाकर पास रखने से सोताओं को प्रभाविश करने की छमता बढ़ती है क्याने कतात पर ये है कि वक्स शिद्धी प्राफ होती है, कोंगों फाविनि नक्षत्र जिस दिन हो उस दिन करंजर के पत्ते लाकर पास रखने से कोड के शहरी या मुगंध्में में सफहले बिंदों लाकर अन्मारी या अपने लॉकर में रखने से दन सम पत्ती में आश्रे सौनक शत्र जिस दिन हो वर्गत के पत्ते ले आएं लाकर उने अलाज के बंडार में या आज के रम में रखने से बंडार अख्षे रहता है ऐसा करने से लाव होता है तो आप उसको दूसरों को बताकर उन्हें भी लाव कराएं और दुआएं मैपने कमाएं नई चर्चा नई वीडियो के साथ कल फिर मिलेंगे जय हिंद दोस्तों